वेलकम दोस्तों, आज के लेक्चर का हमारा टॉपिक है कॉम्बिनेशन ऑफ resistors. ठीक है, इसमें हम पढ़ेंगे कि हम अपने इलेक्ट्रॉनिक circuit में किस तरह से resistors को कंबाइन करते हैं। दो टाइप के कॉम्बिनेशन होते हैं, series connection और parallel connection. तो इसको शुरू करने से पहले मैं बस आपको छोटी सी बात बताना चाहता हूँ। इलेक्ट्रिकल resistance हम जानते हैं कि प्रॉपर्टी होती है जो कि सारे कंपोनेंट्स ऑफ द वर्ल्ड में मौजूद होती है, कंडक्टर्स में कुछ कम और नॉन कंडक्टर्स में ज़्यादा। उसके साथ ही एक और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है जिसको आपने सुना होगा rheostat, जो कि इस तरीके का कुछ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस दिखता है आपको अपने लैब में अगर आपने देखा होगा। इसको आप वेरिएबल resistors भी बोलते हो, वेरिएबल resistor. ठीक है, ये एक ऐसा टाइप का resistor है, ऐसा स्पेशल टाइप का resistor है जिसका resistance जो वैल्यू होती है वो फिक्स नहीं होती है, आप उसको घटा बढ़ा सकते हो अपने यूज़ के अकॉर्डिंग। तो जैसी आपकी ज़रूरत वैसे आप उसका resistance फिक्स कर सकते हो, तो उसको rheostat बोलते हैं। इसको कनेक्ट इस तरह से किया जाता है आप, आपके circuit में। इसका एक एंड आप नॉर्मल battery से, battery के एक टर्मिनल से जोड़ते हो और जो दूसरा एंड होता है वो आप एक नॉब होता है इसके ऊपर, अगर आपने देखा हो कभी तो इसके ऊपर एक नॉब होता है। इस नॉब से एक जो तार निकाल के वो आप battery में जोड़ते हो या आप अपने circuit में आगे कंपोनेंट्स के साथ इसको जोड़ते हो। ठीक है, अब उससे क्या होता है, ये नॉब को आप इधर से इधर शिफ्ट कर सकते हो। ठीक है, और जब आप इस नॉब को इधर लेफ्ट या राइट शिफ्ट करते हो तो आपको कम या ज़्यादा resistance ऑफर होता है। जैसे जैसे आप नॉब को लेफ्ट शिफ्ट करते जाओगे तो आपका resistance कम होता चला जाएगा और जैसे जैसे नॉब को राइट शिफ्ट करोगे तो resistance ज़्यादा होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो एक सिलेंडर टाइप का आपको दिख रहा है इसके ऊपर वायर्स वाउंड होते हैं। ठीक है, तो जैसे जैसे आप इस नॉब को इधर लेके आओगे तो ये current देखो यहाँ से जाएगा, थोड़ी से वायर में जाएगा और फिर सीधे नॉब में आ जाएगा, तो कम लेंथ ऑफ कंडक्टर होगा, इसकी वजह से resistance कम हो जाएगा। लेकिन अगर आप इस नॉब को राइट शिफ्ट करोगे तो ये current अब यहाँ से पूरे सिलेंडर में होते हुए फिर यहाँ तक पहुँचेगा, तो लेंथ ऑफ कंडक्टर इंक्रीज होने की वजह से आपका resistance इंक्रीज हो जाएगा। तो rheostat आप समझ जाओ कि it is a variable resistor. ठीक है, दूसरा ये भी एक डायग्राम मैंने rheostat का बनाया है, ये हमारे फ़ैन का रेगुलेटर है। ठीक है, जब आपने देखा होगा कि पंखे का रेगुलेटर आप उसके नॉब को घुमाते हो तो फ़ैन की स्पीड तेज़ या धीरे होती है, तो वो इसी वेरिएबल resistor की वजह से होती है। आप जब इसका नॉब को घुमाते हो तो इसका resistance घटता या बढ़ता है और इस वजह से circuit में current की वैल्यू घटती या बढ़ती है, जिसकी वजह से फ़ैन की स्पीड तेज़ या धीरे होती है। ठीक है, और इसको सिम्बॉलिकली rheostat को इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है। ये एक resistor का सिंबल है और यहाँ पर एक एरो करके एक नॉब, ये नॉब को शो कर रहा है ये पिन। ठीक है, और इस तरह से इस नॉब को आप लेफ्ट राइट शिफ्ट कर सकते हो ऑन द resistor. तो जितना resistor में से current जाएगा उतने resistor की आपको वैल्यू मिल जाएगी, उतना resistance आपको मिलेगा। ठीक है, तो current follows the least resistance path, ये आप जानते ही होंगे कि current हमेशा लीस्ट resistance का पाथ फॉलो करता है, जिस पाथ में कम resistance होगा ज़्यादा से ज़्यादा current उस पाथ से गुजर जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा कॉम्बिनेशन ऑफ resistors. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी टॉपिक है आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए। तो दोस्तों दो टाइप का connection होता है हमारे पास, series connection और parallel connection, ठीक है। series connection में क्या होता है, हम अपने सारे resistors को एक के पीछे एक लगाते हैं, मतलब एक लाइन में लगाते हैं, एक series में लगाते हैं, ठीक है। आप इसको पहचान ऐसे भी सकते हो कि end point of one resistor is the starting point of other resistor. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखना। End point, end point of one resistor is starting point, starting point of other resistor, ठीक है। ये अगर ऐसा कॉम्बिनेशन होगा तो वो series कॉम्बिनेशन कहलाएगा। series कॉम्बिनेशन में हम अपने सारे resistors R one, R two, R three को एक के पीछे एक लगाते हैं, ठीक है। और इसमें क्या होता है, जो current, इसकी एक और पहचान है, जैसे current है वो एक सारे resistors से एक एक करके गुजरेगा, current के पास कोई ऑल्टरनेट रास्ता नहीं होता है, वो सारे resistors से एक के बाद एक गुजर के फिर वापस battery में जाएगा, ठीक है। तो ये पहचान है series connection, इसको कहते हैं series connection, ठीक है। इसमें सारे resistors के थ्रू current सेम रहता है। parallel connection को आप देखिए, इसमें क्या होता है, इसमें जो current आता है, ठीक है, battery से जो current आ रहा होता है वो battery से जो current आ रहा होता है वो current एट अ junction, ठीक है, ये एक junction है, junction मतलब जहाँ से बहुत सारे ओरिजिनेट होते हैं, बहुत सारे रास्ते ओरिजिनेट होते हैं, ठीक है। इस junction में आके current जो है वो डिवाइड हो जाता है, ठीक है, अलग-अलग रास्तों में अलग-अलग current डिवाइड हो जाता है और फिर एक और junction पर सारा current आके मिलता है और वापस से आई current जितना फ्लो हुआ था starting में उतना ही वापस से मिलके वापस battery चला जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या आपको याद रखना, जैसे इसमें क्या था, end point of one resistor is starting point of other resistor. इसमें अ junction, ठीक है, या two junctions, two junctions are there, ठीक है, जो कि common start and end points की तरह बिहेव करते हैं, start and ends, common start और एंड्स की तरह बिहेव करते हैं। जैसे इस resistor के लिए और इस resistor के लिए R one, R two, R three, तीन resistor हैं, इन तीनों के लिए सेम starting सेम एंडिंग है। तो ऐसा अगर कॉम्बिनेशन हो उसको parallel connection बोलते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। अब इसमें कुछ इनके क्वालिटीज़ क्या क्या हैं मैंने वो लिखी हैं। Same current passes through all resistors, ठीक है, इसमें current divides through all resistors in the path, ठीक है। इसमें क्या होता है series में voltage of the battery gets distributed, मतलब voltage आप क्या जानते हो कि पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, जो एनर्जी चाहिए होती है इलेक्ट्रॉन्स को circuit में पास करने के लिए, तो इसमें series series कॉम्बिनेशन में यहाँ पे कुछ पोटेंशियल एनर्जी खर्च होती है, फिर कुछ यहाँ खर्च होती है, फिर कुछ यहाँ खर्च होता है, ठीक है। जो voltage battery पोटेंशियल प्रोवाइड करता है, जितनी एनर्जी प्रोवाइड करता है, वो वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है तीनों में, ठीक है ना। कुछ यहाँ, कुछ यहाँ, कुछ यहाँ, V one, V two, V three, और इन तीनों को आप जोड़ोगे तो वो सारा आपका वी के बराबर आ जाएगा। और parallel connection में क्या होता है, starting और एंड पॉइंट्स के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है, ठीक है, वो throughout the parallel connection same रहता है। मतलब इसमें भी वी, इसमें भी वी, इसमें भी वी, और वी कितना है, जितना battery का पोटेंशियल है, ठीक है। लास्ट एक एडवांटेज क्या है series connection का, अगर हमने सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को series में कनेक्ट करा तो इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा दोस्तों ये होगा कि अगर आपने एक स्विच ऑन करा तो एक स्विच से आपकी सारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस चल जाएंगी। फॉर एग्जांपल, अगर आपने घर में अपने series connection कर रखा है तो आप एक स्विच दबाओगे, आपका पंखा भी चल जाएगा, लाइट भी चल जाएगा, टीवी भी चल जाएगा, फ्रिज भी चल जाएगा। तो ये इसका फ़ायदा है कि आपको बार बार स्विचेस ऑन नहीं करने पड़ेंगे डिफरेंट डिफरेंट। आपको लग रहा होगा कि ये बहुत ही अच्छा मज़ेदार फ़ायदा है, तो हम अपने घर का connection series connection ही कर दिया जाए, ठीक है। बट इसका एक नुकसान भी है जो कि parallel connection का एडवांटेज बनता है। नुकसान क्या है, मान लीजिए आपको दोपहर के टाइम पे सिर्फ पंखा चलाना है, लाइट की ज़रूरत नहीं है, तो अगर आपने series connection करा तो आप ऐसा नहीं कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पर एक बटन से सारे circuit में एक साथ सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में current जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको पंखा चलाना है सिर्फ, लाइट नहीं चाहिए, ठीक है, तो आप series connection नहीं यूज़ कर सकते। इसलिए ये parallel connection का एडवांटेज हो गया कि जब आपको जो डिवाइस की ज़रूरत है आप सिर्फ उसका स्विच दबाते हो और उसको यूज़ करते हो, ठीक है। तो जिसकी नीड वही इज़ ऑपरेटेड, ये एक पहला एडवांटेज है। दूसरा एडवांटेज क्या है दोस्तों, अगर series connection में मान लीजिए आपका बल्ब फेल हो गया, ठीक है, बल्ब फ्यूज़ हो गया। जब बल्ब फ्यूज़ हो जाएगा तो क्या होता है, आपने देखा होगा जो फ्यूज़ बल्ब है उसको आप ध्यान से देखोगे तो उसका फिलामेंट टूटा हुआ होता है, ठीक है। तो अगर आप series connection में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस टूट गया अगर या ख़राब हो गया तो current आगे नहीं फ्लो करेगा और उससे क्या होगा, आपकी सारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस बंद हो जाएंगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपका बल्ब अगर ख़राब हुआ तो पंखा भी नहीं चलेगा, टीवी भी नहीं चलेगा, फ्रिज भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये एक बहुत ही बड़े बड़ा एक डिसएडवांटेज है series connection का कि क्यों हम इसे घर में अपनाते नहीं हैं, घर में नहीं अपनाते हैं, ठीक है ना, क्योंकि इसमें एरर कहाँ पर हुई वो डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। आपका बल्ब फ्यूज़ हुआ लेकिन आपको पता नहीं चलेगा क्योंकि आपकी सारी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस बंद हो चुकी होंगी, ठीक है ना। इसलिए इसमें एरर को फाइंड करना और सही करना बहुत मुश्किल होता है। वहीं इसमें क्या होता है कि जो जो डिवाइस फेल करती है सिर्फ वही जलना बंद करती है, और current, क्योंकि अगर मान लीजिए ये resistor फेल हो गया, ठीक है, यहाँ से current नहीं गुजर रहा है, तो क्या होगा, जो current है वो इस रास्ते और इस रास्ते तो अभी भी जा सकता है, इस वजह से बाकी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस चलती रहेंगी इन parallel connection, और जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस फेल हुई है सिर्फ वो नहीं चलेगी, ठीक है। तो ये इसका एडवांटेज है।
और इसी एडवांटेज की वजह से हम घरों में parallel connection को इस्तेमाल करते हैं और series connection को इस्तेमाल नहीं करते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, class 10th के सारे बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आता है कि why we use parallel connection at home, या फिर कभी-कभी पूछता है which type of electronic connection we use at home, तो उसके लिए ये आपको अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम series और parallel connection का, अ, चार्ट हमने बनाया है। हम फार्मूला डिराइव करेंगे हमारा net resistance of the circuit निकालने के लिए, ठीक है। तो पहले हम series connection में बात करते हैं। जब आप series connection में बात करते हो दोस्तों, तो हम ये जानते हैं कि current remain same through all the resistors, ठीक है। Current remain same through all the resistors and voltage gets distributed in all the resistors, ठीक है। तो voltage क्या है, V potential is equal to V one plus V two plus V three plus dot dot dot, जितने resistors होंगे circuit में, अगर वो सारे के सारे series connection होंगे तो सारा पोटेंशियल सब में डिस्ट्रीब्यूट होगा, ठीक है। Because electrons को सब में से गुजरना पड़ेगा, उसके पास ऑल्टरनेट रास्ता नहीं है इलेक्ट्रॉन्स के पास, इसलिए उनको सब में से गुजरना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए उनको सा, सा, सारी पोटेंशियल्स को हमें जोड़ना पड़ेगा, तब हमें ओवरऑल पोटेंशियल मिलेगा जो battery प्रोवाइड कर रही है, ठीक है। तो यहाँ से V is equal to V one plus V two plus V three dot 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 सारे resistors के थ्रू, ठीक है। और हम जानते हैं by ohms law, by ohms law V कितने होता है, आई इंटू आर के बराबर होता है, ठीक है। ये V क्या है, ये net voltage of the circuit है या नेट पोटेंशियल है। और नेट पोटेंशियल क्या होता है, अब इस V की जगह हम लिख सकते हैं नेट current और circuit का net resistance, ठीक है, I into R net. और ये कितना हो जाएगा, V1 हो जाएगा I into R one, V two हो जाएगा I into R two, V three हो जाएगा I into R three and so on आगे तक, ठीक है। यहाँ पे मैंने I one, I two, I three क्यों नहीं लिखा वी वन की जगह पर, क्योंकि ये जो current है ये सेम जा रहा है थ्रू आउट द circuit, सारे resistors से सेम current फ्लो हो रहा है, ठीक है। इसलिए आर वन के अंदर जो current हो रहा है वो भी आई है, आर टू के अंदर जो current जा रहा है वो भी आई है, और सारे series के सारे resistors के अंदर जो current जा रहा है वो आई है, ठीक है। यहाँ से हम आई को अगर कॉमन ले लें, आई को कॉमन ले लें तो ये बन जाएगा R one plus R two plus R three plus dot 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 सारे resistors का sum is equal to I into R net. यहाँ से आई और आई को कैंसिल कर दोगे अगर, तो आपको मिलेगा R net is equal to R one plus R two plus R three plus dot dot dot, ठीक है। ये दोस्तों आपका series connection का फॉर्मूला है, ठीक है। दिस इज series connection का फॉर्मूला।
series connection, ठीक है, R net for series connection. Series connection में मतलब अगर आपने कुछ resistors series में लगा रखे हैं तो उनका net resistance होगा उन सारे resistors को जोड़ दो आप तो, ठीक है ना। अब इसका एक स्पेशल केस मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक इसमें एक स्पेशल केस बताना चाहता हूँ, special case of series connection, ठीक है। देखिए अगर मान लीजिए आपने कुछ resistors लगा रखे हैं और सेम आर resistance के, सबका resistance आर ओम है, ठीक है ना, ये सारे सेम वैल्यू के resistors हैं, सेम मैग्नीट्यूड के resistors हैं और इनको आपने battery में लगा रखा है, ठीक है। तो आपसे कोई Rnet पूछेगा तो Rnet कितना हो जाएगा, R plus R plus R, ठीक है, क्योंकि तीनों सेम वैल्यू के हैं तो तीनों को जोड़ दो तो इट बिकम्स थ्री आर, ठीक है। तो इसका कहने का मतलब है, एक पॉइंट आप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग लिख लीजिएगा कि if n number of resistors of equal resistance R are connected in series, तो Rnet हो जाएगा n into R, ठीक है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ये फॉर्मूला डायरेक्ट याद रखिएगा कि अगर आपने सेम मैग्नीट्यूड के कुछ resistors, ठीक है, मान लीजिए चार resistor सेम मैग्नीट्यूड के आपने series में लगा दिए तो आपका net, uh, resistance of the circuit कितना हो जाएगा, फोर टाइम्स ऑफ आर, ठीक है। अगर आपने पाँच resistor लगाए सेम मैग्नीट्यूड के तो फाइव टाइम्स आर। यहाँ पर हमने तीन resistor लगाए थे of same magnitude R ohm R ohm R ohm के, तो हमारा net resistance कितना हो गया, थ्री आर, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो आप याद रखिएगा, स्पेशल केस। तो चलिए अब हम parallel connection को करते हैं। Parallel connection में क्या होता है दोस्तों, जो हमारा current होता है, ठीक है, वो हमारे अलग-अलग रास्तों में अलग-अलग चला जाता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है फ्रॉम दिस junction. लेकिन जो voltage होता है, ठीक है, जो voltage होता है, अब आपको एक बात याद रखनी होगी, हम, हमने इन दोनों circuit में एक उस अजम्पशन को हमने ध्यान में रखा है कि वायर्स में कोई resistance नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पर हमने resistance इस वायर का नहीं लिया, हमने इस वायर को resistance ज़ीरो माना है, ठीक है। ये हमने अजम्पशन पिछले class में पढ़ा था। हम सारा का सारा resistance इन resistors पे जोड़ते हैं, पे मानते हैं, ठीक है। उसी तरह यहाँ पर भी, तो ये जो voltage है, क्योंकि वायर में कोई resistance नहीं है तो हम ये मानते हैं कि इलेक्ट्रॉन को यहाँ से यहाँ तक फ्लो करने में कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। उसी तरह यहाँ से यहाँ फ्लो करने में इलेक्ट्रॉन को कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो सारा का सारा voltage कहाँ इस्तेमाल होगा, इन दो जंक्शंस के बीच में, ठीक है, इन दो जंक्शंस के बीच में। और इन दो जंक्शंस के बीच में जितने resistors होंगे इन parallel, उन सब का voltage सेम रहेगा। मतलब ये इसका voltage भी वी रहेगा, इसका voltage भी वी रहेगा, इसका voltage भी वी रहेगा।
दोस्तों अगर यहाँ पर एक resistor और होता, ठीक है, तो ये voltage कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता, पहले इस voltage का कुछ पार्ट ये खा लेता, ठीक है, बचा हुआ पार्ट इन तीनों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता, ठीक है। जब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस की अगली class में, तब आपको हम ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करवाएँगे, ठीक है। तो चलिए फिलहाल यहाँ पर क्या है कि जो current है वो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, तो जो टोटल current आ रहा है circuit से वो इक्वल है पहले वायर में current प्लस सेकेंड वायर में current प्लस थर्ड वायर में current प्लस जितने वायर्स हैं उन सब में current को जोड़ के, ठीक है। और ohms law के according V is equal to I R होता है, V is equal to I R, तो यहाँ से I कितना आ जाएगा, V upon R, तो V upon Rnet, ठीक है, इज इक्वल टू V, अब फर्स्ट वायर में कर voltage कितना है, V है, तो V सेम है, R one plus V upon R two plus V upon R three plus dash dash dash, ठीक है। अब आप देख रहे हो दोस्तों इसमें से V और ये सारे V कैंसिल हो जाएँगे, ठीक है, तो बचेगा क्या, one upon Rnet is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus dot dot dot, ठीक है। तो ये हमारा फाइनल फॉर्मूला होता है for series, for sorry parallel connection, for parallel connection, ठीक है, parallel connection. अब दोस्तों इसमें भी एक स्पेशल केस होता है, इसमें भी एक स्पेशल केस है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। फॉर parallel connection एक स्पेशल केस होता है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। स्पेशल केस, मान लीजिए आपने कई सारे resistors इक्वल resistance के, आर resistance के कई सारे resistors series आपने circuit में जोड़ दिए, ठीक है, this is R, this is R, this is R, this is R. अब यहाँ पे आप देख रहे हो मैंने चार resistors जोड़ दिए of same resistance R ohm, सबका resistance सेम है। अगर सबका resistance सेम है तो वन अपॉन Rnet हो जाएगा मेरा one by R plus one by R plus one by R plus one by R, ठीक है, ये सब सेम है, तो this becomes four upon R, ठीक है। One upon Rnet is four upon R. अगर मैं यहाँ से Rnet की वैल्यू निकालूँगा, आप दोस्तों इन दोनों को आप देखो, इन दोनों को अब आप देखो, one upon Rnet is four upon R, मुझे इन दोनों को फ्लिप करना होगा तब मुझे Rnet मिलेगा, Rnet आ जाएगा आर अपॉन फोर। तो यहाँ से मुझे एक बात पता चली जो इम्पोर्टेंट बात आपको याद भी रखनी है और नोट करके लिख भी लेनी है कि if R, if N number of resistors, N number of resistors of equal resistance, ठीक है, are connected in parallel, ठीक है, तो R net, net resistance of the circuit कितना हो जाएगा, ये इक्वल resistance जो है आर अपॉन जितने नंबर ऑफ resistors हैं अपॉन एन। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, आपको याद रखनी है। तो आप ध्यान से देखिए, अगर series connection में इक्वल ओम के resistors series में लगाए जाते हैं तो net resistance होता है resistance of one resistor into जितने resistors हों, मल्टीप्लाई होता है यहाँ पर। ठीक है, series connection में resistance बढ़ जाता है, जब आप इक्वल resistance के resistors series में लगाते हो तो resistance बढ़ जाता है, और जब आप इक्वल ओम के resistors parallel में लगाते हो तो net resistance जो होता है circuit का वो घट जाता है। ठीक है, it becomes R upon N, यहाँ पर आर इंटू एन है, यहाँ पर आर अपॉन एन है। ठीक है, तो दोस्तों आज की class में हम बस इतना ही करते हैं। आज हमने series और parallel connection पढ़ा, जाना क्या होता है, इनके फॉर्मूले डिराइव करें और कुछ special cases हैं जो हमने याद रखे। तो आज की class में बस इतना ही करते हैं। अगली class में हम इन पे बेस्ड न्यूमेरिकल्स करेंगे। और अगर आपको हमारे चैनल अच्छा लगा, हमारे लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं तो हमें प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा और लाइक और कमेंट भी आप कर सकते हैं। तो आज की class में बस इतना ही। Thank you.